राजपूर विदान सभा की ग्राम लिंबाई में ग्रामिनों दुआरा बनाई जा रही सड़क की खबर लोक्तंत न्यूस पर प्रसारित के जाने के बाद अब जन प्रतनिधी और परशर्शन आगे आने लगा है इस मामले के लिकर जहां राज़ी सभा सांसत सुमेर से सुलंक की ने राजपूर विदायक और प्रुव ग्रामंती बाला बच्चन पर निशाना साधा इसके साथ ही उन्होंने इस मसले पर गंबीरता प्रुवक काम करते हुए जेले के कलेक्टर और जिला पंचाय सीयो को आज ही निदिशित करने की बात कही उन्होंने कहा कि गाउं के ल आपने विशेय मेरी संग्यान में लाया है मैं इस विशेय के उपर पूरी गंबीरता पुरवक कारी करते हुए जिले के कलेक्टर और जिला पंचाय सीयो को आज ही निर्देश दूंगा कि वहाँ पर सड़क जो बन रही है जो गाउं के लोगों ने अपने परिश्रम से दिवसी भाईयों और बेहनों को तो मैं बधाई देना चाहता हूं कि आत्म निर्भर भारत के था तो उन्होंने अपने गाउं की सड़क खुद ने बनाई है वो धन्यवाद के पात्र है और इस देश में ऐसे सामाजी कारे करता और एसे जो लोग है वो काम कर रहे है वो अंसद भारती जनता पार्टी के और विधायक हैं हम सब लोग इसको लेकर बहुत समयदन से ले और मैं आज ही अधिकारियों को निर्देश देता हूं कि जो जामनिया में सड़क गाउं के लोगों ने बनाई है उसको सरकारी व्यवस्था के तहत और अच्छी और बहतर बन थी या नहीं बनी थी तो कौन से विभाग से बनी थी और इससे अब कौन सा विभाग बनवा सकता है इसकी पूरी जाच कर आगमी कारवाई करेंगे मैंने उसको दिखवाया भी है तो चूकि अभी रिपोर्ट नहीं आई है मैं उसको प्रापर तरीके से जाच करवा लेता हूं कि वो रोड पूरू में बनी थी या नहीं बनी और बनी थी तो कौन से विभाग से बनाई गई थी और नहीं बनी है तो उसमें मोका देखे कि क् करवाने के बाद आगामी कारवी कर लेंगे ranks लोकतंत न्यूस पर खबर प्रसाइड किये जाने के बाद इन ग्रामुणों की समस्यों को लिए जन परतननी दी और अधीकारी अच्छनक जाग उठें अब देकना ये है कि कब तक अधीकारी और जण परतनी दी अपने दावे और वादे को पूरा करते हैं या एक बार फिर गामिनों के हाथ में सिर्फ निराशा लगेगी